जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग carriage and repair workshop HUBLI का टेक्नीशियन थ्री पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि आप लोग का पाँच मार्च दो हज़ार बाईस को कंडक्ट हुआ था। इसमें आप लोग का फिफ्टी फाइव क्वेश्चन तक हो गया था। आज हम लोग फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। तो चलिए चलते हैं। फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन में आप लोग का क्वेश्चन है, L H B coaches are fitted with brake accelerator in the brake pipe to bring. देखिए आप लोग का एल एच बी कोचेस में जो ब्रेक एक्सीलेटर होता है, आप लोग को पता है ब्रेक पाइप के साथ कनेक्ट होता है। तो एल एच बी कोचों में ब्रेक पाइप में ब्रेक एक्सीलेटर के साथ फिट किया जाता है, ताकि क्या चीज़ के लिए फिट किया जाता है, यही चीज़ के लिए फिट किया जाता है कि BP pressure to zero during emergency brake application. देखिए जब भी इमरजेंसी ब्रेक एप्लीकेशन होगा तो बीपी प्रेशर जीरो हो जाएगा और एक ही साथ आप लोग का पूरा रैक में आप लोग का ब्रेक लग जाएगा। तो ब्रेक एक्सीलेटर का यही काम होता है। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए। L H B coaches are provided with, ये देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, एल एच बी कोच में फियाड बगी लगता है। DEMU coaches are fitted with dash in the secondary suspension to maintain a constant buffer height irrespective of load condition to give comfortable riding to the passenger. DEMU coaches में सेकेंडरी सस्पेंशन में एयर स्प्रिंग यूज होता है, जो कि आप लोग का जितना भी आप लोग का लोड हो वही कंडीशन में बफर हाइट को कंस्टेंट मेंटेन करके रखेगा और आप लोग का जो पैसेंजर के लिए कंफर्टेबल राइडिंग प्रोवाइड करेगा। तो हमेशा याद रखिए आप लोग का डेमो मेमो डेमो कोचेस में सेकेंडरी सस्पेंशन में आप लोग का एयर स्प्रिंग फिट होता है। ये देखिए कुछ मैथ का क्वेश्चन आ गया है, आप लोग इसको सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। फिर भी देखिए चलिए चलिए देख लेते हैं। यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है कि what is the number which twenty percent is ten. देखिए यहीं पर कौन नंबर पूछ रहा है जिसका कि बीस प्रतिशत दस होता है। तो पकड़ लीजिए नंबर को हम लोग एक्स लेते हैं, तो आप लोग का एक्स का कितना होगा ट्वेंटी परसेंट। यहीं पर पूछ रहा है कि टेन है, इसका मतलब आप लोग का हो गया x into twenty by hundred, यही दस है। इसको अगर आप लोग सॉल्व कर देंगे तो कितना होगा आप लोग का, ये देखिए ये कर देंगे तो आप लोग का आ जाएगा दस गुना पाँच फिफ्टी हो जाएगा।
तो यहीं पर आप लोग का करेक्ट आंसर 50 होगा। आप लोग का यहीं पर वह संख्या क्या है जिसका 20% 10 है, 20% 10 है, वो संख्या आप लोग का क्या है, 50 है। नेक्स्ट चलते हैं। Shekhar travelled 265 kilometre 54 metre by bus, 105 kilometre 965 metre by car and the rest 1 kilometre 87 metre he walked. How much distance did he travel in all. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है, शेखर जो है आप लोग का ट्रैवलिंग करता है, बस में ट्रैवलिंग कर रहा है, उसके बाद कार में ट्रैवलिंग कर रहा है, उसके बाद वो वॉकिंग कर रहा है, पैदल चल रहा है। तो तीनों का आप लोग सिंपल मिला दीजिए, सिंपल मिला देने से आप लोग का आंसर निकल जाएगा। तो यहीं पर आप लोग सिंपल उसको मिलाइए, ये इजी है, इसको आप लोग आशा के कर पाएंगे। जैसे कि आप लोग का ये देखिए पहले ट्रैवल करते हैं बस में 26 किलोमीटर आप लोग का चौवन मीटर 54 मीटर ये आप लोग का ट्रैवल करते हैं बस में। उसके बाद कार में ट्रैवल करते हैं, कार में आप लोग का 105 kilometre nine, nine sixty five metre travel करते हैं। तो इसको भी प्लस कर दीजिए, ये हो जाएगा आप लोग का 965। उसी हिसाब से आप लोग का 1 किलोमीटर अट्ठासी, एटी सेवन मीटर वो पैदल चलते हैं, तो इसको भी प्लस कर दिए। 1 किलोमीटर आप लोग का 87 मीटर, तीनों को प्लस कर दीजिए। तीनों को प्लस कर देने से आप लोग का रिजल्ट मिल जाएगा। ये हो जाएगा आप लोग का 133 किलोमीटर, 106 मीटर हो जाएगा। तो ऑप्शन देखिए यहीं पर ऐसा ऑप्शन आप लोग का ऑप्शन ए में है, सिंपल ये आप लोग का प्लस करना है, जोड़ना है। नेक्स्ट देखते हैं, two trains 350 metre and 250 metres longs are running on a parallel lines in the same direction with speed of 35 kmph and 50 kmph respectively. In what time they will pass each other. ये देखिए यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है, दो जो ट्रेन है एक 350 मीटर है उसका लेंथ और दूसरा का लंबाई आप लोग का लेंथ है 250 मीटर, जो कि सेम डायरेक्शन में मूवमेंट कर रहे हैं पैरेलल लाइन में, और एक का आप लोग का स्पीड है ती-, 35 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरा का है 50 किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहीं पर पूछ रहा है कि in what time they will pass each other, यहीं पर वो कितने समय में एक दूसरे को पास करेंगे। तो ऐसा क्वेश्चन तो आप लोग सॉल्व किए होंगे। इसमें आप लोग का जो सापेक्ष गति रिलेटिव स्पीड निकालना पड़ता है। अगर सेम डायरेक्शन में आप लोग का मूवमेंट होता है तो माइनस करते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट होने से उसको प्लस करते हैं। तो आप लोग यहीं पर पहले रिलेटिव स्पीड निकाल लीजिए। तो रिलेटिव स्पीड निकाल लेंगे तो ये देखिए आप लोग का 50 माइनस, देखिए एक आप लोग का 50 किलोमीटर प्रति घंटा में मूवमेंट कर रहा है और दूसरा आप लोग का 35 किलोमीटर में, तो इसको माइनस कर दीजिए। तो रिलेटिव स्पीड जो हो जाएगा आप लोग का 15 के एम पी एच हो जाएगा।
उसी हिसाब से आप लोग का पहले फिफ्टीन के एम पी एच जो है उसको आप लोग मीटर प्रति सेकंड कर दीजिए। तो इसको आप लोग फिफ्टीन के एम पी एच को कर देंगे किलोमीटर बाय जो आप लोग का आवर है, इसको के एम पी एच किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको अगर मीटर प्रति सेकंड कर देंगे तो आप लोग को यहीं पर पाँच बाय अठारह में उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसमें आप लोग का निकल जाएगा मीटर बाय सेकंड, यही फार्मूला रहता है। तो इसको अगर सॉल्व कर देंगे तो ये देखिए आप लोग का ये हो जाएगा आप लोग का twenty five by six metre by second हो जाएगा। तो इसमें आप लोग टोटल लेंथ देख लीजिए, दोनों आप लोग का ट्रेन को लंबाई को जोड़ दीजिए, जैसे कि आप लोग का टोटल लेंथ जो डिस्टेंस है, टोटल लेंथ या डिस्टेंस हो जाएगा आप लोग का, टोटल डिस्टेंस जो हो जाएगा या लेंथ हो जाएगा आप लोग का three fifty plus two fifty, ये दोनों को जोड़ दीजिए। दोनों को अगर जोड़ देंगे तो टोटल लंबाई निकल जाएगा जो कि 600 मीटर हो जाएगा। उसके बाद आप लोग फार्मूला इनपुट कर दीजिए। आप लोग का स्पीड जो है, स्पीड जो होता है उसका फार्मूला डिस्टेंस बाय टाइम होता है, उसको पुटअप कर देने से आप लोग का इसमें आप लोग का टाइम निकल जाएगा। तो पुटअप करते हैं और देखते हैं, इसको पुटअप कर देंगे तो आप लोग का स्पीड जो होता है आप लोग का लेंथ बाय टोटल लेंथ या डिस्टेंस बाय टाइम हो जाएगा। तो इसमें आप लोग इसको पुटअप कर दीजिए, तो स्पीड है आप लोग का twenty five by six metre by second है और आप लोग का डिस्टेंस जो है टोटल लेंथ दोनों ट्रेन का आप लोग का 600 मीटर है और आप लोग का टाइम दे दीजिए, हम लोग का टाइम निकालना है। यहाँ पर अगर टाइम निकालने का कोशिश करेंगे तो देखिए यहीं पर आप लोग का क्या हो जाएगा, इसको आप लोग सॉल्व कर दीजिए। ये सॉल्व कर देंगे तो आप लोग को वन फोर्टी फोर सेकेंड निकलेगा। तो ऐसे ही आप लोग मैथ किए होंगे, जब भी आप लोग का आर आर बी का प्रैक्टिस किए होंगे तो यहीं पर आप लोग का जो होगा in what time they will pass each other, यही कंडीशन में एक सौ आप लोग का चौवालीस सेकेंड में लोग <clears throat> वे कितने समय एक दूसरे को पास करेंगे, वो 144 सेकंड में एक दूसरे को पास करेंगे। ऑप्शन ए के साथ चलिए। The difference of two number is two, the difference of their square is twenty eight, what is the sum of the numbers. यहीं पर पूछ रहा है दो संख्या का आप लोग का जो डिफरेंस है दो है और उसका स्क्वायर के बीच में जो डिफरेंस है वो अट्ठाईस है। तो यहीं पर आप लोग का पूछ रहा है सम ऑफ टू नंबर्स, वो दोनों संख्या का आप लोग सम करेंगे जोड़ेंगे तो कितना होगा। तो यहीं पर आप लोग को दे दिया है, देखिए ये तो आप लोग का दे दिया है आप लोग का ए, पकड़ लीजिए दो संख्या ए और बी है तो इसमें आप लोग का डिफरेंस दे दिया है, दो दे दिया है, तो इसको ले लीजिए ए माइनस बी दो दे दिया है। उसके बाद दोनों का स्क्वायर के बीच में जो डिफरेंस है ये दे दिया है अट्ठाईस। तो यहीं से आप लोग को दोनों संख्या का जो प्लस करने से कितना होगा, जोड़ने से कितना, यही पूछा है। तो सिंपल इसको आप लोग फार्मूला में पुट कर दीजिए। जैसे कि आप लोग जानते हैं A square minus B square क्या होता है, आप लोग का A plus B into A minus B होता है। तो यहीं से आप लोग का निकल जाएगा। जैसे कि आप लोग का स्क्वायर का बीच में डिफरेंस अट्ठाईस दिया है और आप लोग जो डिफरेंस करेंगे दो संख्या के बीच में ये दिया है दो दिया है, तो इससे आप लोग निकाल सकते हैं दो संख्या का मिलाने से कितना होगा, प्लस करने से क्या होता है, सम करने से कितना होगा। तो ए प्लस बी जो निकलेगा अट्ठाईस बाय दो हो जाएगा, जो कि आप लोग का चौदह होगा। सिंपल आप लोग का मैथ है, इसको आप लोग आशा करता हूँ कर सकेंगे सब कोई। तो यहीं पर आप लोग का आंसर जो हो जाएगा ये ऑप्शन बी के साथ चलिए। Green band on exterior below toilet glass is identification of dash coach. ये देखिए आप लोग का ग्रीन बैंड रहेगा एक्सटीरियर, आप लोग का बाहर में, कोच का बाहर में देखिए जो टॉयलेट ग्लास के नीचे रहेगा जो आप लोग का ग्रीन बैंड रहेगा, तो इसका मतलब क्या आइडेंटिफाई करेगा, क्या ये दर्शाएगा, तो ये आप लोग का एक कोच में बाय टॉयलेट फीट, फीट है बोल के दर्शाएगा, एक कोच में बाय टॉयलेट सिस्टम है बोल के दर्शाएगा। अगर आप लोग देख रहे हैं कि आप <clears throat> toilet glass के नीचे अगर एक्सटीरियर साइड में ग्रीन बैंड है, इसका मतलब हो जाएगा ये जो कोच है इसमें बाय टॉयलेट फिट है। CBC used in LHB coaches, ये देखिए सीबीसी जो यूज होता है एलएचबी कोच में, ये क्या होता है आप लोग का एस टाइप का होता है, जिसको कि हम लोग बोलते हैं ए ए आर एस टाइप। ये भी याद रखिए, A A R S type tight lock coupler होता है। इसी हिसाब से आप लोग का ये भी जान लीजिए, आप लोग का लोकोमोटिव में, लोकोमोटिव या इंजन में आप लोग का ई टाइप का यूज होता है, और आप लोग का वागन में, वागन में आप लोग का ई और एफ दोनों टाइप का यूज होता है, ये भी याद रखिए। और इसी हिसाब से आप लोग का एल एच बी कोच में ये एस टाइप का कपलर लगता है, ये एग्जाम में आ रहा है, इसको बढ़िया से याद रखिए।
The feature of CBC provided in LHB coach. LHB coach में जो सीबीसी आप लोग का प्रोवाइड होता है, दिया जाता है, इसमें क्या स्पेशल फ्यूचर रहता है? इसमें आप लोग का एंटी क्लाइंबिंग स्पेशल फ्यूचर रहता है। जब भी किसी कारण अगर पकड़ लीजिए कि एक्सीडेंट होता है तो एक कोच दूसरे कोच के ऊपर ना चढ़े, इसलिए आप लोग का एलएचबी कोच में जो सीबीसी फिट होता है इसमें एंटी क्लाइंबिंग फ्यूचर दिया जाता है। Side frame thickness of ICF AC coach bogie. ICF AC coach bogie में साइड फ्रेम का थिकनेस कितना होता है? 16 एम एम होता है। Which type of belt is used in alternator and pulley arrangement. ये देखिए आप लोग का जो alternator and pulley arrangement ICF coach में दिखा जाता है, तो इसमें आप लोग का जो बेल्ट यूज होता है वो भी बेल्ट होता है। आप लोग बराबर ये वर्ड तो सुने होंगे। अंडर होम और which agency neutral train examination N T X R works. देखिए आप लोग का आर आर ओ साइड में आप लोग देखे होंगे, सुने होंगे, व्हाट्सएप में सुने होंगे एन टी एक्स आर बोल के एक वर्ड। तो एन टी एक्स आर जो होता है न्यूट्रल आप लोग का ट्रेन एग्जामिनर होता है, जो कि आप लोग का ये I R C A के अंतर्गत ही काम करते हैं। ये काम करते हैं I R C A के अंतर्गत, Indian railway conference association, Indian railway conference association, यही इसी के अंतर्गत ही आप लोग का एन टी एक्स आर या न्यूट्रल टी एक्स आर काम करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिए। When air is cool its density, ये देखिए आप लोग का हवा ठंड किया जाता है तो इसका घनत्व क्या होता है। तो जब भी आप लोग का एयर कूल रहेगा, ठंडा रहेगा, तो इसका डेंसिटी क्या होगा पूछ रहे हैं। तो यहीं पर पहले देख लेते हैं आप लोग का जो टेम्परेचर और आप लोग का जो वॉल्यूम का जो रिलेशन है, जब भी आप लोग का टेम्परेचर बढ़ता है तो वॉल्यूम बढ़ जाता है, ये याद रखिए। जब भी टेम्परेचर बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ जाता है। इसी हिसाब से आप लोग डेंसिटी और आप लोग का वॉल्यूम में क्या रिलेशन है, आप लोग का जो डेंसिटी होता है और वॉल्यूम का बीच में आप लोग का जो रिलेशन होता है ये आप लोग का रेसिप्रोकल होता है। मतलब आप लोग का जब भी वॉल्यूम घट जाएगा तो डेंसिटी बढ़ेगा और वॉल्यूम आप लोग का बढ़ने से डेंसिटी कमेगा, उल्टा होगा। तो इसी हिसाब से आप लोग का रिलेशन यहीं पर देख लीजिए। तो आप लोग का यहीं पर क्या पूछा है कि जब भी ठंडा आप लोग देखिए हाँ एयर तो ठंडा हो जाएगा, कूल हो जाएगा, तो इसका डेंसिटी क्या होगा। तो यही आप लोग रिलेशन से आप लोग जान सकते हैं क्या होगा। सिंपल आंसर है, ये बढ़ जाएगा तो आप लोग का अगर ठंडा होने से क्या होगा, ठंडा होने से आप लोग का टेम्परेचर अगर घट जाता है तो वॉल्यूम भी घट जाएगा, ठंडा होगा तो वॉल्यूम घट जाएगा, अगर वॉल्यूम घट जाएगा तो आप लोग का क्या होगा, डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगा। ये दोनों रिलेशन से आप लोग अच्छी तरीके से जान पा रहे होंगे। तो देखिए यहीं पर आप लोग का जब भी एयर ठंडा हो जाएगा, एयर कूल हो जाएगा तो इसका जो डेंसिटी है वो बढ़ जाएगा, इंक्रीज होगा। ऑप्शन ए के साथ चलिए। What is स्मूदरिंग, ये देखिए स्मूदरिंग जो होता है इसका मतलब क्या होता है, तो स्मूदरिंग का मतलब होता है कि डिफ़िकल्टीज इन ब्रीथिंग, आप लोग का जब भी सांस लेने में तकलीफ होता है, इसमें आप लोग का ऑक्सीजन का मात्रा घट जाता है, वही केस को हम लोग स्मूदरिंग बोल के बोलते हैं। तो देखिए ऑप्शन यहीं पर कहाँ है, तो यहीं पर ऑप्शन में देखेंगे तो ये देखिए ऑप्शन बी में limitation of oxygen, sorry limitation of oxygen होता है। ये देखिए आप लोग का जब भी ऑक्सीजन का आप लोग का कमी होगा तो सांस लेने में तकलीफ होगा ही होगा, तो यही आप लोग का सही आंसर रहेगा। स्मूदरिंग का मतलब हो गया limitation of oxygen. Ergonomics is related to human, ये देखिए एग्रोनॉमिक्स जो है इसका आप लोग का ergonomics is related to human, आप लोग देखिए अब मनुष्य का, आदमी का कंफर्ट और सेफ्टी जो है इसको आप लोग एग्रोनॉमिक्स बोल के बोलते हैं। तो ऑप्शन में देखिए दोनों ऑप्शन है, कंफर्ट सेफ्टी। जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन में काम हो रहा है तो आप लोग का कंफर्ट और सेफ्टी ये दोनों बहुत ही ज़रूरी है। तो इस यही आप लोग दोनों वर्ड को मिला देने से यही होता है एग्रोनॉमिक्स होता है, इसको याद रखिए। तो ऑप्शन आप लोग सी के साथ चलिए, सेफ्टी और कंफर्ट बहुत ही ज़रूरी है। Appeal should be given within a period of dash days from the date of receipt of punishment order. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है अपील सजा आदेश प्राप्त होने के तारीख से डेज दिनों के अवधि के भीतर दे दी, दे, दे देनी चाहिए, आप लोग को जमा कर देना चाहिए। आप लोग का जब भी पनिशमेंट लेटर मिलता है तो विदिन आप लोग 45 डेज के अंदर आपका जो रिप्लाई है ये वो जमा कर देना चाहिए। तो आंसर आप लोग सी के साथ चलिए। Wheel base of L H B coach each, ये देखिए wheel base of L H B coach पूछ रहे हैं, क्या होगा यहीं पर देखिए पहले देख लेते हैं, व्हील बेस देख लेते हैं। तो देखिए आई सी एफ में आप लोग देख लीजिए two eight nine six M M होता है और आप लोग का एल एच बी में पच्चीस साठ एम एम होता है, ये भी याद रखिए दो हज़ार पाँच सौ साठ M M L H B का व्हील बेस। तो यहीं पर एल एच बी का जो व्हील बेस होता है आई सी एफ से क्या होता है, कम होता है। तो ऑप्शन में हम लोग देखिए क्या दिया है, wheel base of L H B bogie each, ये क्या होगा, लेस देन I C F होगा। तो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर है, ऑप्शन बी में है।
Bypass system is used in brake system when, ये देखिए बाईपास हम लोग यूज करेंगे कौन कंडीशन में आप लोग बाईपास यूज करेंगे, जब भी देखेंगे कि आप लोग का ब्रेक पाइप अगर brake main pipe metal pipe अगर ब्रोकन हो जाता है वही कंडीशन में आप लोग को बाईपास करना पड़ता है, याद रखिए। तो बीपी पाइप अगर ब्रोकन हो जाएगा, ये आप लोग का आईसीएफ कोच की, आईसीएफ कोच के आधार पर ये क्वेश्चन है कि आप लोग का जब भी बाईपास करेंगे अगर आईसीएफ कोच में ब्रेक पाइप अगर मेटल पाइप टूट जाता है, यही कंडीशन में आप लोग को बाईपास सिस्टम करना पड़ेगा। और जैसे कि आप लोग का पकड़ लीजिए FP metal pipe main pipe अगर टूट जाता है तो वही कंडीशन में सिंगल पाइप करना पड़ता है, सिंगल पाइप करना पड़ता है। आप लोग डायरेक्ट लोको का और पहला कोच का एफपी पाइप को बंद कर दीजिए और सिंगल पाइप करके आप लोग लेके आइए, कोई असुविधा नहीं। लेकिन एलएचबी आप लोग का रैक के लिए, एलएचबी ट्रेन के लिए ये आप लोग का सही आप लोग का सिस्टम नहीं है। इसमें जैसे भी आप लोग को एक कोच को अगर एफपी टूटे या बीपी पाइप आप लोग का टूटे, यही कंडीशन में पूरा सिंगल एक कोच को ही बाईपास करना पड़ता है। और आप लोग का 26 मीटर का जो आप लोग का केबल होता है उसको यूज किया जाता है, ये भी याद रखिए। The scale can be manufactured in different size and scales. The scale is available in, ये देखिए आप लोग का जो स्केल यूज करते हैं अलग अलग लेंथ का होता है। जैसे कि ये देखिए 150 मिलीमीटर एंड 30 मिलीमीटर लेंथ, ये भी सही है। आप लोग का 600 मिलीमीटर और 1000 मिलीमीटर यही लेंथ में भी आप लोग का मिलता है। तो यहीं पर आप लोग का ऑल ऑफ this हो जाएगा। जो स्केल यूज होता है अलग अलग लेंथ का होता है, आप लोग का डेढ़ सौ एम एम, तीस एम एम, छः सौ एम एम, हज़ार एम एम, यही लेंथ में आप लोग का स्केल मिलता है। Which one of the following metal exist in liquid state at room temperature? निम्नलिखित में से कौन सा धातु कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में मौजूद रहता है? तो ये देखिए रूम टेम्परेचर में जो मेरा लिक्विड स्टेट में रहता है ये होता है आप लोग का मर्क्यूरी होता है, एच जी, याद रखिए। Steel is mainly an alloy of iron and steel आप लोग का जो एलॉय है किस किस का एलॉय है स्टील? आयरन और कार्बन का है, याद रखिए। इसमें दो मेन आप लोग का पार्ट रहता है, आयरन और कार्बन, उसके साथ भी अलग-अलग आप लोग का मिलाया जाता है, लेकिन मेन आप लोग का जो कंटेंट रहता है आप लोग का स्टील में एलॉय, जो स्टील एलॉय बनता है, मिश्र धातु जो बनता है वो आप लोग का आयरन और कार्बन को लेके ही बनता है।
Interior side walls of the coaches are painted with, ये देखिए आप लोग का इनसाइड में इंटीरियर कोच का भीतर में जो साइड वॉल होता है, साइड वॉल में जो पेंटिंग होगा वो पेंटिंग क्या कलर का होगा, जो वो पेंटिंग रहेगा ये आप लोग का देखिए स्मोक ग्रे कलर का, स्मोक ग्रे कलर रहेगा। और आप लोग का मिड बफ, ये दोनों कलर रहता है आप लोग का मिडिल बफ या स्मोक ग्रे, ये दोनों कलर को ही इंटीरियर साइड वॉल इसी में ही पेंट किया जाता है। कोच के अंदर जो इंटीरियर रहता है साइड वॉल का, इसी में आप लोग का स्मोक ग्रे और मिड बफ कलर यूज होता है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। While carrying a load downhill on forklift you should, ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि आप लोग फॉर्कलिफ्ट में पर लोड डाउनहिल पर ले जाते समय आपको डैश करना चाहिए। While carrying a load downhill on a forklift you should, ये देखिए यही कंडीशन में आप लोग को क्या करना पड़ेगा, यही कंडीशन में आप लोग को ये देखिए ड्राइव इन रिवर्स, ये देखिए drive in reverse with fork pointing uphill, तो यही करना पड़ेगा, ऊपर की ओर इशारा करते हुए कांटा के साथ रिवर्स ड्राइव करें। यहीं पर आप लोग का जब भी आप लोग डाउन हिल में फॉर्कलिफ्ट आप लोग चला रहे हैं, लोड लेके जा रहे हैं, यही कंडीशन में ऊपर की ओर इशारा करते हुए कांटा के साथ रिवर्स ड्राइव करें। तो ऑप्शन ये देखिए सी के साथ चलिए। The acronym PASS used for fire extinguisher operation stands for, ये देखिए जब भी आप लोग फायर एक्सटिंग्विशर यूज करते हैं इसमें एक टर्म आता है पास बोल के, पास रूल, तो ये पास रूल को आप लोग को फॉलो करना पड़ता है। तो ये पास रूल क्या होता है, तो ये पास जब भी आप लोग फायर एक्सटिंग्विशर कहीं पर आग लगा हुआ है तो उसको बुझ, आप लोग आग को आप बुझाने का कोशिश करेंगे, तो एक्सटिंग्विश करने का कोशिश करेंगे, तो इसमें आप लोग को पास रूल आप लोग को फॉलो करना पड़ेगा। तो पास रूल क्या होता है, ये देखिए पास रूल में आप लोग का पहले क्या करेंगे, पी फॉर आप लोग का पुल हो जाएगा, पुल करेंगे, आप लोग क्लिप को पुल कर कीजिए, उसके बाद एम कीजिए, एम करने के बाद आप उसको स्क्वीज कर देना है, स्क्वीज कीजिए और जहाँ पर आग लगा हुआ है वहीं पर आप लोग स्वीप करके आग को बुझाने का कोशिश कीजिए। तो ऑप्शन देखिए सी में है, पहले आप लोग को पुल कीजिए, क्लिप को पुल करना है, एम करके उसमें आप लोग ऊपर से जोर से प्रेस कर दीजिए, स्क्वीज कर दीजिए। उसके बाद जहाँ पर आग लगा हुआ है वही दिशा में ही आप लोग को उसको यूज करना है और आग को बुझाना है। यही होता है PASS rule, P for pull, A for M, S for squeeze और एस फॉर स्वीप।
The effect then an electrical shocks has an your body can depends upon. ये देखिए इलेक्ट्रिकल शॉक जो आप लोग का ह्यूमन बॉडी में आप लोग का इलेक्ट्रिकल शॉक होता है तो क्या चीज़ इसके लिए ये किसके ऊपर निर्भर करता है, ये देखिए the effect that an electrical shock has an your body can depend upon, आपके शरीर पर बिजली के झटके का प्रभाव इस पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? आप लोग का कितना परिमाण, आप लोग का it's current, current के ऊपर निर्भर करेगा। The presence of moisture in the environment, अगर मॉइस्चर है तो आप लोग को इसी कंडीशन में करंट फ्लो होगा ही होगा। इट्स ड्यूरेशन, कितना टाइम तक आप लोग का जो शरीर में बॉडी में आप लोग का करंट है इसी के ऊपर डिपेंड करता है। ऑल ऑफ this हो जाएगा, उसी हिसाब से ही आप लोग का जो करंट फ्लो होगा यही डिपेंड करता है। करंट का आप लोग का जो करंट कितना आप लोग का कितना एम्पियर आप लोग का करंट जा रहा है, उसके बाद मॉइस्चर है तो ज़्यादा ही करंट फ्लो होगा एनवायरनमेंट में। इसके बाद कितना टाइम तक रहे उसी हिसाब से आप लोग का जो शौक है यही डिपेंड करेगा, आप लोग को झटका देगा यही डिपेंड करेगा इसी के ऊपर। Release time of brake cylinder pressure from three point plus minus zero point one K G per centimetre square to zero point four K G per centimetre square. ये देखिए रिलीज टाइम पूछ रहा है ब्रेक सिलेंडर का 3.8 से 0.4 के जी आने तक। तो रिलीजिंग जो टाइम होता है ब्रेक सिलेंडर का, ये देखिए आईसीएफ का बेसिस पर पूछा गया है। तो यहीं पर ये देखिए क्या होगा, ऑप्शन डी के साथ चलिए, 15 से 20 सेकंड होता है। सॉरी फ्रेंड्स, देखिए यहीं पर आप लोग का जो 82 नंबर क्वेश्चन था, यहीं पर आप लोग का पूछ रहा है कि रिलीजिंग टाइम पूछ रहा है ब्रेक सिलेंडर का 3.8 से 0.4 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर आने तक, तो यही हो जाएगा आप लोग का 15 से 20 सेकंड हो जाएगा। इसी अनुसार एप्लीकेशन जो टाइम होता है ये भी याद रखिए, ब्रेक सिलेंडर फिलिंग जो होता है आप लोग का, तो यही एप्लीकेशन टाइम आप लोग का कहा जाता है। एप्लीकेशन टाइम जो होता है ये 3 से 5 सेकंड होता है, याद रखिए। और जो रिलीज टाइम होता है ये 15 से 20 सेकंड, ये आप लोग का कोचिंग के लिए है, कोच के लिए है, कोचिंग के लिए है। इसी सब गुड्स में भी आप लोग देख लीजिए, जो एप्लीकेशन जो टाइम होता है गुड्स में, वागन में, तो ये आप लोग का अठारह से तीस सेकंड होता है, ये याद रखिए। और आप लोग का जो रिलीज टाइम होता है, रिलीजिंग टाइम, ये भी एग्जाम में आता है, ये आप लोग का पैंतालीस से साठ सेकंड होता है, ये भी याद रखिए। During brake release air from BC goes to, देखिए रिलीजिंग के टाइम में जब भी आप लोग रिलीज करेंगे, रिलीज करते हुए आप लोग का ब्रेक सिलेंडर जो प्रेशर होता है वो वातावरण में चला जाता है, एटमॉस्फेयर में चला जाता है, याद रखिए। The total number of M U washer use in twin pipe passenger coaches, ये देखिए ट्विन पाइप पैसेंजर कोचेस में क्या होगा, M U washer multi unit washer चार के संख्या में रहेगा। जैसे कि बी पी एफ पी आप लोग का दो दो करके चार रहेगा, तो चार, चार एयर हॉर्स पाइप में चार पाम एंड लगे हुए रहेंगे और चार पाम एंड में आप लोग का चार के मात्रा में एम यू वाशर या मल्टी यूनिट वाशर रहेगा, इसको भी याद रखिए। The function of non return valve used in air brake system, ये देखिए नॉन रिटर्न वाल्व जो रहता है आप लोग का एयर ब्रेक सिस्टम में, उसका काम क्या होता है, यहीं पर आप लोग का नॉन रिटर्न जो वाल्व रहता है इसका काम होता है to prevent the flow of air from auxiliary reservoir to feed pipe. Option B के साथ चलिए, तो आप लोग का नॉन रिटर्न वाल्व का काम यही होता है कि आप लोग का फीड पाइप से आप लोग का जो प्रेशर ऑक्सिलरी रिजर्वर को जाता है, लेकिन रिटर्न आप लोग का एयर से आप लोग का एफपी को आता नहीं। जैसे कि पकड़ लीजिए ये आप लोग का मेन, मेन पाइप है, इसमें आप लोग का ब्रांच पाइप होता है, तो ब्रांच, ब्रांच पाइप में देखिए पहले आप लोग का आइसोलेटिंग कॉक रहेगा, ये एफपी का आप लोग का मेन पाइप है, मेन पाइप से ब्रांच होके आप लोग का जब एयर के तरफ जाएगा तो इसमें पहले आइसोलेटिंग कॉक रहेगा, उसके बाद आप लोग का डार्ट कलेक्टर एक रहेगा, उसके बाद आप लोग का एनआरवी रहेगा नॉन रिटर्न वाल्व, इसके बाद आप लोग का एयर टैंक रहेगा। तो यही कंडीशन में आप लोग का, यही कंडीशन में आप लोग का एयर को, एयर जो प्रेशर है जो आप लोग का ऑक्सिलरी रिजर्वर को जाएगा, लेकिन आप लोग का ऑक्सिलरी रिजर्वर से ये रिटर्न होगा नहीं। ये याद रखिए, क्वेश्चन यहीं पर यही है कि आप लोग का फीड पाइप से ऑक्सिलरी रिजर्वर को प्रेशर जाता है लेकिन रिटर्न आता नहीं। तो आप लोग का जो एनआरवी का काम होता है to prevent the flow of air from auxiliary reservoir to feed pipe. Option B के साथ चलिए।
S C T R is use to detect, ये देखिए S C T R single car testing, ये सिंगल आप लोग का कोच के लिए करते हैं। जब भी कोई कोच सीख हो जाता है या इसका आईओएच होता है, यही दौरान हम लोग क्या करते हैं, एस सी टी आर करते हैं या पी एच के दौरान। इसी में आप लोग का एक तो अगर कोच सीख हो गया तो इसको फिट करते हुए एस सी टी आर करेंगे या I H P H में एस सी टी आर करेंगे। सिंगल कार टेस्टिंग एक कोच का आप लोग का पूरा फुल एयर ब्रेक सिस्टम देखेंगे। तो इसके लिए आप लोग का क्या करना पड़ता है, ये देखिए लीकेज देखेंगे पाइप में, सेंसिटिविटी टेस्ट देखेंगे, इनसेंसिटिविटी टेस्ट भी देखेंगे, तो यहाँ ऑल ऑफ these हो जाएगा, ये याद रखिए। Tramling of trolley is carried on which shop, ये देखिए ट्रैमलिंग करेंगे आप लोग का ट्रॉली का हमेशा याद रखिए, वर्कशॉप में इसको ट्रैमलिंग किया जाता है। तो ट्रैमलिंग करने के लिए आप लोग का ट्रैमलिंग क्यों किया जाता है, इसका बो, जो बोगी रहेगा, बोगी का या ट्रॉली का, इसका स्क्वायरनेस चेक किया जाता है। तो यही चीज़ के लिए आप लोग का ट्रैमलिंग होता है। तो ट्रैमलिंग कहाँ होगा, ये बोगी रिपेयर शॉप में होगा, ये होगा आप लोग का बोगी रिपेयर शॉप में। In L H B coaches which bogie is used, ये देखिए ये रिपीट हो गया है शायद question. L H B coach में फियाड बगी लगता है, याद रखिए। Snubber spring are used in, snubber spring कहाँ लगेगा, केसनब बगी में रहेगा। एक बोगी में दोनों साइड में आप लोग का दो दो करके चार रहेगा स्नोबर स्प्रिंग, इस हिसाब से एक वागन में टोटल आठ के मात्रा में लगेगा, ये भी याद रखिए। The lathe is a type of dash machine, ये देखिए लेथ को कौन सा मशीन है पूछ रहे हैं, तो लेथ में देखिए ये ड्रिलिंग काम भी होगा, टर्निंग काम भी होगा, थ्रेडिंग भी होगा, तो ये ऑल ऑफ this हो जाएगा। आप लोग का drilling, turning, threading all function इसमें आप लोग कर सकते हैं, सब काम कर सकते हैं लेथ मशीन में। Prevention is dash then cure, ये देखिए आप लोग का यहीं पर <clears throat> आ गया क्वेश्चन कि जैसे कि आप लोग जानते हैं प्रिवेंशन is क्या होगा, क्या होगा, बेटर देन क्योर हो जाएगा। ये आप लोग ये वर्ड सुने होंगे, तो यहीं पर आप लोग का आंसर हो जाएगा डी के साथ। चलिए, the pen is dash then sword, the pen is ये देखिए माइटर देन सोर्ड होगा, इसका मतलब कलम तलवार से अधिक शक्तिशाली होता है, ये तो सुने होंगे आप लोग, तो ऑप्शन डी के साथ चलिए। The plural form of man, man का प्लूरल फॉर्म क्या होगा, एम ए एन का प्लूरल फॉर्म हो जाएगा एम ई एन हो जाएगा।
NMG is a, NMG क्या होता है? ये आप लोग का कोच जो रहता है उसको आप लोग का <clears throat> माल धुलाई के लिए आप लोग का इसको पार्सल में कन्वर्ट कर दिया जाता है, तो इसको बोला जाता है एनएमजी बोल के बोला जाता है। न्यू मॉडिफाइड गुड्स कर दिया जाता है, जिसमें कि आप लोग का ट्रांसपोर्ट होता है। इसमें आप लोग का <clears throat> जान वाहन जो भी आप लोग का टू व्हीलर फोर व्हीलर ये सब ट्रांसपोर्ट होता है, एनएमजी होता है। न्यू मॉडिफाइड गुड्स होता है जो कि आप लोग का कोच का कोडल लाइफ ख़त्म होने पर इसका कोच बॉडी आप लोग का कोच को यूज किया जाता है, इसका टर्म कंडीशन देख के, तो इसको न्यू मॉडिफाइड गुड्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। हालांकि इसका पहला रूप कोच ही होता है, तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। According to official language rules Karnataka falls under which region. देखिए आप लोग का राजभाषा नियम के अनुसार कर्नाटक किस क्षेत्र में आता है, तो ये आप लोग का सी क्षेत्र में आता है या रीजन सी में आता है कर्नाटका, याद रखिए। When is Hindi day celebrated every year? Hindi दिवस आप लोग का चौदह सितंबर को हर एक साल मनाया जाता है, याद रखिए। क्षेत्रीय राजभाषा कार्यान्वयन समिति का अध्यक्ष कौन होते हैं? Who is the chairman of zonal official language implementation committee? ये हो जाएगा जोन के लिए पूछा है, क्षेत्रीय के लिए पूछा है। जोन में आप लोग का जीएम साहब होंगे, जनरल मैनेजर हो जाएंगे। The various incentive given for learning Hindi, Hindi typing and Hindi shorthand are follows. Hindi, Hindi टंकण और हिंदी आशुलिपि सीखने के लिए दिए गए विभिन्न प्रोत्साहन इस प्रकार है। देखिए जो आप लोग का हिंदी इंसेंटिव स्कीम होता है, इसमें आप लोग, अ, हिंदी, आप लोग का हिंदी का कोर्स रहता है, हिंदी टाइपिंग रहता है और हिंदी शॉर्ट हैंड रहता है। तो इसके लिए आप लोग का क्या दिया जाता है प्रोत्साहन के लिए? कैश अवार्ड भी दिया जाता है, लमसम अवार्ड, एक मुश्त पुरस्कार लमसम अवार्ड भी दिया जाता है, या आप लोग का व्यक्तिगत तो पर्सनल पे भी दिया जाता है। ये ऑल ऑफ the above हो जाएगा। आप लोग का हिंदी कोर्स, हिंदी टाइपिंग और हिंदी शॉर्ट हैंड के लिए प्रोत्साहन के लिए कैश अवार्ड दिया जाता है, आप लोग को पता है, लमसम अवार्ड या पर्सनल पे ये सब दिया जाता है। तो यहीं पर आप लोग का ऑप्शन डी के साथ चलिए। Full form of PU paint, ये देखिए पेंट जो यूज होता है आजकल कोच में आप लोग का पेंट जो यूज होता है पॉलीयूरिथेन पेंट होता है, तो पीयू का पूर्ण रूप पॉलीयूरिथेन है, याद रखिए, गलती मत कीजिए। The riding index of LHB coach is dash ICF coach. ये देखिए क्वेश्चन रिपीट हो गया है। आप लोग का riding index LHB coach का आईसीएफ कोच से कम होता है, लेस देन होता है, ऊपर में आप लोग का डिस्कस हुआ है। HUBLI Sorry friends, HUBLI WORKSHOP undertakes the POH workup. HUBLI WORKSHOP में आप लोग का क्या-क्या काम होता है, क्या-क्या चीज़ का पीओच होता है, यही क्वेश्चन है। तो HUBLI WORKSHOP में आप लोग का मेमो डेमो इसका आप लोग का होता है, पीओच होता है, पीरियडिकल ओवरऑलिंग होता है, एलएचबी कोच का भी होता है, B O B S N wagon का भी होता है, ऑल ऑफ these हो जाएगा, याद रखिए। The administrative head of HUBLI WORKSHOP, ये देखिए HUBLI WORKSHOP का, WORKSHOP का हेड कौन रहेंगे, सी डब्ल्यू एम रहेंगे, चीफ वर्क्स मैनेजर रहेंगे। The speed potential of ICF coach, ICF coach का गति क्षमता ये देखिए वन टेन, एक सौ दस K M P H. Headquarter of S W R, South Western Railway का हेडक्वार्टर हुबली है। यहीं पर देखिए राइट ट्रू और फॉल्स पूछा है, सही या गलत जवाब दें। Rubber stamps are to be prepared Hindi and English bilingual form. आप लोग का जो रबर स्टाम्प यूज होता है, तो रब-, जो मोहर यूज होता है ये आप लोग का हिंदी और इंग्लिश बाईलिंगुअल होता है, सही बात है, ऑप्शन ए के साथ चलिए। The letter received in Hindi should be replied in any language. Hindi में प्राप्त प्रश्न का उत्तर किसी भी भाषा में दिया जाना चाहिए, ये फॉल्स है। आप लोग हिंदी में जो आप लोग का जो लेटर प्राप्त करेंगे उसको हिंदी में ही आप लोग को जवाब देना है। The general orders, office order, allotment orders, memorandum या circular are to be issued in English only. ये देखिए जो जनरल ऑर्डर्स होता है, सामान्य आदेश होता है, कार्यालय आदेश, आवंटन आदेश, ज्ञापन, परिपत्र इत्यादि केवल अंग्रेजी में जारी करना चाहिए। ये तो गलत है। आप लोग का, आ, ये बाइलिंगुअल होना है। आप लोग का हमेशा जो, अ, जनरल ऑर्डर्स होता है जिसमें कार्यालय आदेश, आवंटन आदेश, ज्ञापन, परिपत्र इत्यादि जो रहेगा इसको बाइलिंगुअल आप लोग का हिंदी और इंग्लिश दोनों में होना चाहिए। मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार is the name of the award. Maithili Sharan Puraskar is the name of the award given for writing Hindi novels and story books. देखिए मैथिली शरण जो पुरस्कार दिया जाता है तो पहले बात यह है कि आप लोग का कविता संकलन के लिए, आप लोग का पोएट्री, ए, प्रो, आप लोग का पोएट्री या पोएम जो लिखेंगे उसके लिए ही दिया जाता है, कविता संकलन के लिए दिया जाता है। तो इसमें आप लोग का क्या पूछ रहा है, मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार is the name of the award given for writing Hindi novel और स्टोरी बुक्स। ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है आप लोग का कि आप लोग का किताब उपन्यास लिखने के लिए दिया जाता है, जो आप लोग का स्टोरी और नोवेल के लिए, तो ये गलत हो जाएगा।
इसका सही आंसर है कि आप लोग का इसको पोएट्री के लिए दिया जाता है, कविता संकलन के लिए दिया जाता है। और आप लोग का जो नोवेल और स्टोरी बुक के लिए आप लोग का प्रेमचंद अवार्ड है, इसको भी याद रखिए, ये हो जाएगा Premchand award. Prime minister is the chairman of central Hindi Samiti या कमिटी, प्रधानमंत्री केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष हैं। सही बात है, true statement. For Hindi courses, for Hindi courses are prescribed for central government employees. Four Hindi, sorry friends, four Hindi courses are prescribed for central government employees. ये देखिए, केंद्रीय कर्मचारी के लिए आप लोग का जो चार के मात्रा में, चार संख्या में चार प्रकार का हिंदी पाठ्यक्रम है, सही बात है। जैसे कि आप लोग जानते हैं प्रबोध, इसके बाद प्रवीण, इसके बाद आप लोग का प्रज्ञा और फाइनल में पारंगत। पारंगत जो है ये अभी लेटेस्ट में इसको शामिल किया गया है। पहले आप लोग का तीन ही कोर्स था, तो आप लोग याद रखिए कि केंद्रीय सरकार आप लोग का जो चार हिंदी पाठ्यक्रम निर्धारित किए हैं, जिसमें प्रबोध, प्रवीण, प्रज्ञा और पारंगत है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर आप लोग का HUBLI आप लोग का WORKSHOP का जो टेक्नीशियन थ्री का पेपर का क्वेश्चन पेपर जो सॉल्व कर रहे थे यहीं पर ख़त्म हो रहा है। तो आप लोग बार-बार हम रिपीट कर रहे हैं, बढ़िया से वीडियो देखिए, बढ़िया से जानने का कोशिश कीजिए। जहाँ पर भी गलती हो रहा है उसको कमेंट्स कीजिए, क्यों बोलने से सही आंसर, सही आप लोग का क्वेश्चन का सही आंसर जानने का सबको हक है। सबको आप लोग का रिप्लाई दीजिए, कमेंट्स कीजिए और आप लोग वीडियो को आप लोग का फ्रेंड सर्किल में ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद दोस्तों।